राजीव कुमार, अभी हैंड रेज का जवाब लास्ट में। अभी तक हमने एक बड़ा सीधा साधा और सिंपल सा चैप्टर किया जिसका नाम था contract account. और contract account में क्या क्या देख लिया एक बार स्टार्टिंग से देखते हैं, फिर आगे चलते हैं। सर contract account में भाई जिन बच्चों का डाउट है प्लीज़ आप हैंड रेज कर दीजिए, हैंड रेज मत करिए अभी, आप चैट में डाल दें तो थोड़ा जल्दी मैं रिप्लाई कर दूंगा, क्योंकि हैंड रेज में होगा क्या, क्लास डिले हो जाएगी आपकी। बस लास्ट में मैं आप सभी के डाउट लूंगा। तो contract account हमने सीखा था। contract account के अंदर एक कॉन्ट्रैक्टी था और एक कॉन्ट्रैक्टर था। जो मकान बनाता है वो कॉन्ट्रैक्टर होता है, जो मकान बनवाता है वो कौन होता है, कॉन्ट्रैक्टी होता है। इसके बाद फॉर्मूला देखा कि भैया हमें एक बनाना क्या है, साधारण सा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जो कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमने यहाँ पे बनाया भी था। और इसके साथ साथ कुछ इसके रूल थे कि अगर आपका प्रॉफिट 25% से कम आ रहा है, अगर सॉरी आपका अगर कंप्लीशन 25% से कम है तो प्रॉफिट कुछ नहीं लेना। अगर आपका कंप्लीशन 25 से 50 के बीच में है तो 1/3 लेना है। आपका कंप्लीशन 50 से 90 के बीच में है तो आपको 2/3 लेना है सरप्लस का। कैश रिसीव वर्क सर्टिफाइड तो है ही है। और अगर आपका 100% है तो उस केस में कोई 1/2 या 2/3 नहीं लेना, सीधा आपको पूरा का पूरा contract में मान लेना होता है, जो कि लिखा हुआ है कैश रिसीव अपॉन में contract price. सर एक क्वेश्चन किया था, यहाँ पे था मैक्सिमम रीजनेबल पॉसिबल प्रॉफिट, जिसको मैंने बोला था हम बाद में डिस्कस करेंगे इसको एक बार। इसके बाद हमने एक और सवाल किया था जिसके अंदर हमने क्या देखा था कि बैलेंस शीट की बात चली थी यहाँ पे, तो बैलेंस शीट पे हम रुक गए थे। तो आज हम बैलेंस शीट की चर्चा करेंगे और फिर बैलेंस शीट से रिलेटेड एक सवाल हम करेंगे। यानी आज हम सीखेंगे क्या क्या सर, आज सीखेंगे contract account, आज सीखेंगे कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट और आज सीखेंगे बैलेंस शीट। यानी contract तो कर ही चुके हैं, कॉन्ट्रैक्टी और बैलेंस शीट दो बातें आज हम सीख लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम पहले सीख लेते हैं फिर हम अप्लाई करेंगे उसको, है ना। पहले सीख लेते हैं फिर अप्लाई करेंगे। सर बैलेंस शीट जो कि आपका स्टार्टिंग से पीछा नहीं छोड़ रहा, ठीक है, और इस बैलेंस शीट ने बहुत डराया है सर। सेमेस्टर 1, 11, 12 हर जगह पे आपका आया है।
लेकिन अब मान के चलिए बहुत हो चुका, अब एग्जामिनर कहता है अब हम आपको बैलेंस शीट से बिल्कुल नहीं डराएंगे, ठीक है। स्क्रीन नहीं आ रहा, रिफ्रेश करने जा रहा हूं, आप फटाफट से देखिएगा। Now clear गुलशन, ठीक है, अब डल जाएगा, क्लियर स्क्रीन, ठीक है। बैलेंस शीट, बैलेंस शीट के साथ साथ ना मैं सोच रहा हूं थोड़ा 5 मिनट फालतू लग जाए, लेकिन हमें समझ आ जाए, रटना ना पड़े बस। ये है हमारा contract account. हम बाय साइड में लिखते हैं बाय WIP। WIP में आता है वर्क सर्टिफाइड और वर्क सर्टिफाइड। वर्क सर्टिफाइड और not certified क्या होता है सर? मान लेते हैं कि आप जब घर बनवाते हो, जब कंस्ट्रक्शन करवाते हो, बिल्डिंग बनवाते हो, तो आपका इस जगह पे अगर इतना पार्ट बन चुका है और छत पूरा डला नहीं और ऑलमोस्ट अभी काम कंप्लीशन पे नहीं है, आर्किटेक्चर इस दिन आता है और आने के बाद आपके घर को देखता है और बोलता है भैया आपका काम इतने परसेंट सर्टिफाइड हो गया है, एक परसेंटेज की डिग्री देके जाता है, वो इतने परसेंट कंप्लीट हो गया है। तो जहां तक आर्किटेक्चर ने आके आपको बता दिया that is work certified. और इसके बाद ऐसा थोड़ी आप काम नहीं करोगे, तो इसके बाद काम करते रहते हो। यहाँ पे आर्किटेक्चर आएगा नहीं, क्यों नहीं आएगा सर? उसके पास और भी काम है, आपके पास थोड़ी ना बैठा रहेगा आके। तो यहां से यहां तक जो आपने काम किया है that is work not certified. मैं अगर मानूं सेल्स, अगर मैं सेल्स की बात करूं तो जितना मैं काम करूंगा वही मेरा सेल्स होगा। तो अगर मैं अपने काम की बात करूं तो चाहे वर्क सर्टिफाइड हो चाहे वर्क not certified हो, दोनों मैंने ही काम किया तो मेरा सेल्स होगा। इसका मतलब सर वर्क सर्टिफाइड अगर मान लेते हैं कि 1000 है और not certified 500 है, इसका मतलब सर ये मेरा सेल्स है 1500, मुझे 1500 लेने हैं, मुझे 1500 रुपए लेने हैं, यही होगा इसका मतलब, क्योंकि मैंने 1500 के बराबर का काम कर दिया। सर जब आपको 1500 रुपए लेने हैं तो मतलब डेटर है, वो क्या है, डेटर है। तो मैं बैलेंस शीट अगर बनाऊंगा तो बैलेंस शीट के अंदर मुझे डेटर इधर ही लिखना होगा, तो डेटर ना लिख करके मैं लिखूंगा वर्क सर्टिफाइड, वर्क सर्टिफाइड, इसमें ऐड कर दूंगा वर्क not certified. पहले ये बात समझिए कि बैलेंस शीट में वर्क सर्टिफाइड और वर्क not certified क्यों आया, पहले ये समझिए आप। यहां तक बात क्लियर है आपको? क्योंकि क्या है ये एज आ डेटर है, ये क्या है हमारा एक तरीके का, और डेटर की जगह तो बैलेंस शीट ही है। अब हम यहां पे क्या करते हैं सर, यहां पे हमारा आता है प्रॉफिट, यहां पे हमारा आता है प्रॉफिट जिसे बोलते हैं सरप्लस। जो भी सरप्लस, let's assume कि आपका 1000 रुपए का सरप्लस आया, उसके बाद इस सरप्लस के दो टुकड़े कर देते हैं, एक सीपीएल में भेज देते हैं, एक वर्क WIP reserve कर देते हैं। WIP reserve का मतलब पता है क्या होता है? इतना हिस्सा आपको नहीं मानना, नहीं मानना है आपको कि आपका ये प्रॉफिट है, आपको मानना ही नहीं है कि ये आपका प्रॉफिट है, WIP reserve. तो इसका मतलब सर अगर आपका टोटल सेल्स ये है और उसमें से कुछ हिस्सा मान रहे हो कि ये आपको नहीं मिलेगा, तो एट is ये क्या हो गया, एक तरीके का बैड डेट्स हो गया। याद है, एक तरीके का क्या हो गया हमारा बैड डेट्स। तो हम बैड डेट्स को क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो सेम यहां से हम क्या कर देंगे, लेस WIP, WIP bracket में मैं नीचे लिख देता हूं, जगह है नहीं, रिजर्व। पहले बताइए आप इस पॉइंट से सहमत होइए, रट्टा मत मारिएगा, बहुत बच्चे रट्टा मार लेते हैं। मैंने भी जब किया तो मैंने भी रट्टा मार लिया था, किसी ने बताया नहीं, बाद में समझ में आया अच्छा इसका मतलब ये है, नहीं तो फिर बैलेंस शीट से भागते रहोगे आप कि कैसा बैलेंस शीट है, क्या हो रहा है, WIP कहीं प्लस जा रहा है कभी माइनस हो रहा है। समझ में आई बात आपको? सर आपको 1500 रुपये मिलना था, जिसमें से मान लेते हैं कि आपने रिजर्व में 300 रुपये किया, यानी सर 1500 का डेटर था, 300 रुपये रिजर्व था, तो आपका डेटर बना कितना, आपका डेटर बना कितना, 1200। अब कुछ पैसे अगर आपको मिल जाए, कैश रिसीव अगर आप कर लो, तो डेटर क्या आपका 1200 ही होगा। 800 रुपये मान लो मुझे कैश रिसीव हो गया, 800 रुपये मान लो मेरा कैश रिसीव हो गया, तो कौन बच्चा बताएगा मुझे कि मेरा डेटर कितना है?
डेटर कितना है? चलिए लाइव क्लास में जितने बच्चे हैं सभी बता दीजिए डेटर कितना बचा मेरे का, डेटर कितना बचा मेरे लिए, बताइए फटाफट। जितने बच्चे लाइव क्लास में बता दे डेटर कितना है। तुषार ने जवाब दे दिया सबसे पहले 400, गुलशन ने भी दे दिया 400, सूरज, सभी बच्चों का 400 400 400, एक बच्चे ने तो 4 ही लिख दिया, 400 400, बिल्कुल सही। तो इसका मतलब सर ये बैलेंस शीट में डेटर आने लायक नहीं है, इसमें से एक चीज और माइनस करना चाहिए। क्या माइनस करना चाहिए हमें? कैश रिसीव। शॉर्ट फॉर्म में जरूर लिख रहा हूं लेकिन आप मैं बोलता भी जा रहा हूं उसी के हिसाब से। अब जो फाइनल बचेगा that is हमारा डेटर। तो पहले ये देखिए बैलेंस शीट में मैंने डेटर लिखा, डेटर लिखने का थोड़ा सा स्टाइल अलग है यहाँ पे, कोई दिक्कत यहां तक? यहां तक बताइए कोई दिक्कत डेटर जो मैंने लिखा है क्लियर है ये कैसे आया हमारा डेटर? चलिए अब आगे देखते हैं सर, आगे और क्या आएगा एसेट्स में, एसेट्स में और क्या आएगा? और एसेट्स में आने वाला है हमारा क्लोजिंग स्टॉक। क्या आएगा? Closing stock. आपको याद होगा हर बार हमारा आपका याद दिलाते हैं, चलिए याद दिलाते हैं, वैसे आपको पता ही था यहाँ पे सारा क्लोजिंग बैलेंस लिखते थे, याद होगा किस किस का होता था, मशीनरी का, और किसका होता था, मटीरियल। तो एक क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या आएगा हमारा? मशीनरी। इसके बाद क्या आएगा हमारा? मशीनरी। कोई दिक्कत यहां तक, कोई परेशानी? कैश का बैलेंस आपको जो मिला है, ऑल्दो कैश आपको मिला है तो आना चाहिए, तो हम लेकिन हम कैश दिखाएंगे नहीं, मान लेंगे कि खर्च भी हो सकता है जिसका डिटेल हमें पूरा नहीं पता, तो कैश लिखेंगे नहीं। तो बैलेंस शीट के एसेट साइड में बस इतना ही आएगा। अगर बाय चांस प्रीपेड और कुछ और बातें बोल दे तो आपको पता है बैलेंस शीट में क्या लिखना है। लाइबिलिटी साइड की बात करते हैं सर, लाइबिलिटी साइड में क्या आएगा? लाइबिलिटी साइड में कैपिटल वगैरह तो आता ही है, छोड़िए। कई बार आपको आउटस्टैंडिंग देखने को मिलता है। आउटस्टैंडिंग एक सवाल भी किया था, मुझे याद आ रहा है, किया था या नहीं किया था? करा था, जिसमें मैंने यहां पे आउटस्टैंडिंग जोड़ दिया था। तो आउटस्टैंडिंग कई बार देखने को मिलेगा, तो वो आउटस्टैंडिंग कुछ भी हो, सैलरी हो, वेजेस हो, कुछ भी हो, आपका आउटस्टैंडिंग यहां आ जाएगा। समझ में आई बात आपको? और कुछ भी देखने को जनरली नहीं मिलने वाला। दूसरा, इन केस कैपिटल दे दे, इन केस कैपिटल दे दे, इन केस आपको कैपिटल दे दे, सर कैपिटल दे दे तो क्या करें? लिख दीजिए यहां कैपिटल, कैपिटल लिख दीजिए। और इस कैपिटल में याद होगा बैलेंस शीट में आप नेट प्रॉफिट क्या करते थे, ऐड करते थे। तो जो यहां पे सीपीएल निकल रहा है, इस सीपीएल वाले नेट प्रॉफिट को ही कहां लिख देंगे सर? यहां लिख देंगे, ठीक है। और मान के चलिए 1% चांस मान के चलिए कि आपको कैपिटल मिलेगा, 1% चांस है, बाकी देगा ही नहीं आपको एग्जामिनर कैपिटल, ना तो कैपिटल देगा ना ही नेट प्रॉफिट देगा। तो मेरी बात को समझिएगा सर, ये बैलेंस शीट बन गया, जी हाँ, इससे ऊपर कोई बैलेंस शीट नहीं बना। और मजे की बात, इस बैलेंस शीट का टोटल कभी आपसे मैच नहीं होगा, क्योंकि हमें बैलेंस शीट की पूरी जानकारी नहीं दी जाएगी, बैलेंस शीट की आधी जानकारी है। अब इसमें क्या पता प्रीपेड कितना है, कैपिटल कितना है, कुछ नहीं बताएगा आपको, तो इसे मैच नहीं करना, इतना ही छोड़ना है। तो that is, इसे बोलेंगे extract, extract of balance sheet. ये पूरा बैलेंस शीट नहीं है, सिर्फ आपसे बोला जाएगा बैलेंस शीट का एक एक्सट्रैक्ट बना के दिखाइए, बैलेंस शीट का एक टुकड़ा बना के दिखाइए। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ रहा होगा कि बैलेंस शीट कैसे बनाना है। क्लियर हो रहा है कुछ, बैलेंस शीट कैसे बनाना है? सर मशीनरी क्यों लिखा आपने, क्वेश्चन में देगा क्या मशीनरी? बिल्कुल है ना, क्वेश्चन में मशीनरी देगा। हम पिछले सवाल में आ जाते हैं और पिछले सवाल में अगर देखें तो क्वेश्चन में, सवाल में मटेरियल था और देखिए मशीनरी के जगह पे क्या था, प्लांट। तो ये दोनों पार्ट बैलेंस शीट के एसेट्स में आएगा। अब यहां पे देखिए क्या कहता है, show relevant balance sheet entry. Balance sheet में जो एंट्री जाएगा सिर्फ वही दिखाइए, यानी हम पूरा तो नहीं बना सकते यहाँ पे, तो जितनी जानकारी जा सकती है उतना ही बनाना होगा। ये लास्ट क्लास का क्वेश्चन था, तो मैं इस क्वेश्चन का बैलेंस शीट नहीं कराऊंगा, एक नया क्वेश्चन करने वाला हूं फ्रेश आपके लिए, उसका बैलेंस शीट कराऊंगा और ये वाला बैलेंस शीट आप खुद बना लेंगे इसको, ठीक है। अब एक सवाल आता है contract, पहले हम बैलेंस शीट बनाते हैं, contract साथ के साथ बन जाएगा। contract बड़ा आसान होता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंस शीट के साथ contract आराम से बन जाएगा। चलिए सर, और जितने भी सवाल हैं सभी महेश्वरी मित्तल के किताब के लिए जा रहे हैं, तो कोई बच्चा ये कंफ्यूज ना हो कि सर कहाँ से नोट्स बना रहे हैं, सर कहाँ से सवाल दे रहे हैं। आपका जो नॉर्मल रूटीन में जो कॉलेज के अंदर किताब चल रही है उसी किताब को बेस मान के मैं करवा रहा हूँ और सारे सवाल है। जिनके पास जो अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं उनको क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को कवर करना है और अपनी किताब के सवाल करेंगे तो डेफिनेटली आपकी किताब के सवाल हो जाएंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि आपके सवाल हो ही नहीं रहे। चलिए सर, ये बनाया मैंने contract account. इस सवाल में हालांकि क्या बोला हुआ है इसने, बैलेंस शीट भी बोला हुआ है, है ना। अगर इस सवाल में बोला हुआ है बैलेंस शीट तो डेफिनेटली बैलेंस शीट हम बनाएंगे। ओहो, ये बनाया contract account, contract, ठीक है, अमाउंट, अमाउंट। चलिए सर, एक तो ये बोला है, उसके बाद एक बोला है सर, क्या बोला इसने, एक बोला है बैलेंस कॉन्ट्रैक्टी, कॉन्ट्रैक्टी हम अभी सबसे लास्ट में रेलेवेंट बैलेंस शीट यहाँ बना के दिखाएंगे आपको। तो बैलेंस शीट ना ये बनने के बाद ही बन सकता है, आप सोचोगे ना स्टार्टिंग में बना ले तो नहीं बन सकता, क्योंकि P&L से पहले बैलेंस शीट तो बनना पॉसिबल ही नहीं है। पहले ये बना लेते हैं। चलिए सवाल देखते हैं। चलिए चलिए सबसे पहले कहता है Hindustan construction company limited has undertook a construction of bridge over the river Yamuna. Yamuna जो नदी है उसके ऊपर इन्होंने सोचा है कि हम पुल बनाएंगे। उस पुल को बनाने में for a municipal corporation the value of contract is 12,50,000, और बोलता है कि आप पुल बनाइए और हम आपको देंगे 12,50,000, हम आपको देने वाले हैं 12,50,000 रुपए, subject to retention 20% until 1 year are certified completion of the contract। बोला गया कि हम 12,50,000 है, subject to retention 20% until 1 year after certified completion contract। कहता है जितना भी आप काम करके देंगे, जितना भी आप काम करके देंगे, हम 20% हिस्सा तो आपको नहीं देंगे। मान लो आपने 1 लाख रुपए का काम किया तो कॉन्ट्रैक्टर क्या करता है, 80 देता है, बोलता है भाई 20 नहीं देंगे, अगर तेरे को 1 लाख दिया तो तू बीच में छोड़ के भाग जाएगा अगर तेरे को लॉस हो रहा होगा। तो contract में यही रहता है, अगर उसने 1 लाख का काम करके दिया तो हम 1 लाख रुपए कभी ठेकेदार को नहीं देते, बोलते ले 80 ले, बाद में करता रहे दे दूंगा। क्योंकि इससे होता क्या है, अगर मैंने उसको पूरे पैसे दिए ना और उसको बीच में थोड़ा सा भी अंदाजा हुआ यार इस contract में लॉस हो सकता है, बीच में छोड़ के भाग जाएगा, फिर आप कहाँ जाओगे, यानी फिर आपका सारा काम खराब हो जाएगा, तो पूरा नहीं। तो यही कहता है कि भैया 20% रोक लेंगे। आगे कहता है until 1 year contract final approval of the corporation engineer, engineer मतलब architecture, the following detail given है जून का। कहता है लेबर ऑन साइट, यानी सर लेबर का खर्चा, ओके किसका खर्चा है सर, लेबर, इधर आ जाएगा टू लेबर।
4,05,000। लेबर हो गया हमारा सर। लेबर के बाद आ गया material, material direct to site less return. मजे की बात है, रिटर्न माइनस करके दे रहा है, तो टू मटेरियल, कितने का मटेरियल? 420। मटेरियल फ्रॉम स्टोर, और कहीं से भी स्टोर कहीं से मंगवाया मैंने तो ये भी खर्चा है, कितने का? यानी सर कहीं से मटेरियल आए, आप डायरेक्ट खरीदिए, कहीं से मंगवाइए, यहीं पे आएगा आपका material. Hire and use of plant, plant upkeep account, मतलब प्लांट को रख रखाव करने के लिए हमें खर्चा देना पड़ा, तो हायर मतलब किराया हो सकता है, तो किराया दिया होगा 12,100 रुपए। डायरेक्ट एक्सपेंस यही आएगा 23,000। General overhead allocated to general expense कह देता हूं, जनरल ओवरहेड कितने? 37,100। मटेरियल ऑन हैंड 30 जून को, तो मटेरियल एंड ऑन हैंड का मतलब बाय क्लोजिंग, जो कि बैलेंस शीट में जाएगा। मटेरियल कितने? बस 6300। इसके बाद वेजेस एक्रूड, एक्रूड का मतलब होता है आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग को क्या क्या बोल सकते हैं? आउटस्टैंडिंग, एक तो आउटस्टैंडिंग होता ही है, पेबल, पेबल भी कहते हैं, एक्रूड, एक्रूड भी कहते हैं, अनपेड, एरियर, ड्यू। तो इतने सारे शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसका मतलब होना क्या है, आउटस्टैंडिंग ही होता है। अब देखिए यहाँ पे वेजेस एक्रूड है, तो सही मायने में क्या होना चाहिए, ये वेजेस एक्रूड लेबर के अंदर ऐड ऑन हो जाना चाहिए। तो मैं यहाँ से लेबर को हटा देता हूँ, लेबर को यहाँ से मैं हटा देता हूँ क्योंकि यहाँ लिख नहीं पाए, इसको ले आते हैं नीचे ताकि मैं ऐड कर पाऊँ। ठीक है, जब इसे हटा दिया तो इसका क्या काम, इसका क्या काम, इसे भी हटा दिया जाए। ओहो, इसको भी हटा देते हैं। तो हम लिखेंगे 4,05,000 और ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग वेजेस। आपने एग्जाम में भी ऐसे ही करना है। कितना है? 7800, 7800।
फाइनली लिख लेंगे। अब यहाँ पे आपको डायरेक्ट एक्सपेंस भी एक्रूड कह रहा है, क्या करा जाए अब इसका, इसको एडजस्टमेंट कर देते हैं यहीं पे कैसे ना कैसे करके, ठीक है। या मैं यहाँ पे, मेरे पास जगह की कमी है, एग्जाम में ऐसा ना करना, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस कितने रुपए, 1600। समझ में आया? अल्टीमेटली जोड़ करके तो बाहर ही लिखना है ना, इसलिए लिख दिया। वर्क येट not certified, इसका मतलब सर WIP, WIP में दो बातें, वर्क सर्टिफाइड, वर्क तो वर्क not yet certified का मतलब वर्क not certified है 16,500। Amount certified by the corporation engineer, amount certified तो कितने का, 11 लाख रुपए का। सर 11 लाख रुपए का वर्क क्या हो गया हमारा सर्टिफाइड, 11 लाख का सर्टिफाइड हो गया। कैश रिसीव देखो 88। अब खुद भी सोचो, अगर कैश रिसीव नहीं भी देता ना तो मैं निकाल लेता, क्योंकि इसने बोला था जितना भी काम करोगे उसका हम कितना देंगे आपको, 20% रख के देंगे 80, तो 11 लाख का 80% निकालो कितना होता है, 88। तो एग्जामिनर ने चलाकी यहाँ नहीं दिखाया, जबकि उसे दिखाना चाहिए था, उसको नहीं देना चाहिए था ये, तो कि आपको निकालना पड़ता। वैसे दे दिया तो चलो अच्छा है, भलाई के लिए दे दिया हमारे। यहां तक कोई क्लियर, यहां तक कोई डाउट नहीं। चलिए 11,16,500, ठीक है। अब इसमें ऐड कर देते हैं, ऐड कर देते हैं 4,05,000, 7800, 412800। सर यहां से निकालेंगे सरप्लस, सरप्लस 6300, 11,22,800, to surplus, to surplus, surplus निकाल देते हैं, माइनस 420, माइनस 81,200, माइनस 12,100, माइनस 23,000, माइनस 1,600, माइनस 371 और माइनस 4,12,800, नहीं प्लस 371, माइनस 37,100 और माइनस 4,12,12,800, 1,35,000, 135, और इसी 135 को बाय साइड में लिख देंगे, बाय सरप्लस 1,35,000। अब इस 1,35,000 पे, अब इस 1,35,000 पे हम क्या करने वाले हैं, इस 1.35 पे रूल लगाएंगे। रूल कौन सा लगेगा चेक करना पड़ेगा। सर कितना contract price था सर? सीपी था 12,50,000, सर्टिफाइड कितना हो गया वर्क सर 11 लाख। तो निकालते हैं 11 लाख डिवाइडेड बाय 12,50,000 इंटू 100, कितना बन रहा है 11 लाख divided by 1250, oh my God 88%। तो कौन सा लगेगा? तीसरे वाला, तीसरे वाला 2/3 वाला, 90 से कम हो गया ना, 2/3। तो यहाँ सरप्लस आएगा हमारा, सरप्लस आएगा यानी सीपीएल कॉस्टिंग P&L आएगा 2/3 इंटू में 1.35 इंटू में cash receive 88 divided by work certified 11 lakh, 11 lakh. तो 1.35 इंटू में 2 divided by 3 in divided by 11 lakh into में 88,000, सॉरी 880, ये आ गया हमारा प्लस 1 रुपया 72,000। 2 CPL, CPL कितना 72 और 2 WIP, ये WIP कौन सा है, हम प्रॉफिट नहीं मानेंगे रिजर्व वाला, तो 72 माइनस 135 that is 63, 63, 63 और ये आ गया हमारा 135, 135। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो हम बैलेंस शीट बनाएं, यहाँ तक क्लियर है? तो देखिए एग्जाम में सवाल ऐसे ही आने हैं, 15 नंबर का सवाल आएगा जो कि आसान है। अब एक बैलेंस शीट बनाएंगे एक, फिर एक दो क्लास में ये चैप्टर फिनिश्ड हो जाना है, ठीक है। आज होमवर्क भी देंगे आपको। चलिए बैलेंस शीट बनाते हैं, बैलेंस शीट। और मजे की बात, ये बैलेंस शीट टेंशन नहीं है इस बैलेंस शीट में, मजा आता है इस बैलेंस शीट को बनाने में। क्यों? क्योंकि मैच करने की टेंशन नहीं है। कुछ बच्चे हैंड रेज कर रहे हैं, मैं आपका हैंड रेज का सवालों का जवाब दूंगा, अभी रुक जाइए बस। ये है बैलेंस शीट और ये कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट, इधर लाइबिलिटी, एसेट, अमाउंट, ठीक है, ये पर्टिकुलर अमाउंट, Particular amount, particular amount. भाई हिना आप एक बार कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपका डाउट पढ़ लूँगा। सवाल ख़त्म होने के बाद हैंड रेज का ऑप्शन देंगे हम सभी को। सर बैलेंस शीट के एसेट्स में हमारा सबसे मुद्दे की बात क्या है, हमें क्या लिखना चाहिए? WIP है ना, तो WIP। Sir WIP में दो बातें थी, वर्क सर्टिफाइड और वर्क, ये मेरा डेटर था और इस डेटर को देखा जाए तो ये 11 लाख और ये 16,16,500, 16,500। सर कितना है सरप्लस, कितना है सरप्लस? 135 था, सरप्लस 135 था, सरप्लस 135 था। चलिए ये जो आंसर आया मेरे पास, आपने बताया सर 11,16,500। अब इसमें से क्या माइनस करें? बैड डेट, जिसे हमने क्या नाम दिया था, ये रहा, ये है वर्क रिजर्व वाला जो कि 63, तो वर्क रिजर्व, वर्क WIP, और वो भी कौन से वाला, रिजर्व वाला, कितने 63,000। माइनस क्या कर देंगे? Cash receive. Cash receive कितना हुआ था? 8,80,000। अब एक्चुअल डेटर निकल के आया। अगर आपने मेरी पुरानी बात को समझ ली होगी बैलेंस शीट वाली, तो ये बातें लग रहा होगा ये तो सर नॉर्मल करवा रहे हो आप। जिसने नहीं समझा होगा तो नॉर्मली बच्चे परेशान रहते हैं, सर यहाँ भी WIP, यहाँ भी WIP, cash receive, वो रट लेते हैं फिर इसको, जो कि कहीं ना कहीं एग्जामिनर फिर आपके साथ कहीं ना कहीं दिक्कत दे सकता है। माइनस में 63,000 माइनस 173,500, 173,500। अब क्लोजिंग स्टॉक मटीरियल, सर सवाल में मटीरियल भी है, कितने का मटीरियल है सर? 6300, 6300, तो 6300 का। और सर आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग वेजेस, और क्या था सर? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस और वेजेस देखते हैं, 1600 और ये था 7800, तो 7800 और ये 1600, बस और कुछ नहीं लिखना, बैलेंस शीट खत्म। आपका मन करता है टोटल करने का तो जरूर टोटल करिए, और दोनों साइड का अलग अलग टोटल दिखाइए।
इसका टोटल आएगा 179 और इसका टोटल आएगा, हम मैच नहीं कर सकते इसको। सर ऐसा क्यों, मैच क्यों नहीं कर सकते इसको? हमारे पास सारी इंफॉर्मेशन नहीं है। जब तक हमें पूरी बिजनेस का इंफॉर्मेशन ना पता हो, कैपिटल, ड्राइंग, सारे खर्चे वर्चे, तब तक हम नहीं कर सकते इसको मैच। तो यहीं तक रहेगा ये बैलेंस शीट। तो देखो अब सबसे आसान बैलेंस शीट अब बन रहा है ये वाला, ठीक है। चलिए अब कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट करेंगे हम। कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट में बना तो दूं और बड़ा आसान भी है, पहले हम समझ लेते हैं। इसके लिए थोड़ा सा लेजर का नॉलेज होना जरूरी है, जो मैं समझा रहा हूं, ध्यान दीजिए। ये कॉन्ट्रैक्टर और ये कॉन्ट्रैक्टी, इसके आगे ER लगा दिया कॉन्ट्रैक्टर, इसके आगे डबल ई लगा दिया कॉन्ट्रैक्टी। अकाउंट बनाना इसी को है सारा। भाई जो मकान बनवा रहा है उसको क्या मतलब है, वो तो पेमेंट देता रहेगा। बिजनेस कौन कर रहा है? बिजनेस जो मकान बनवा रहा है वो नहीं कर रहा, जो मकान को बना रहा है वो कर रहा है। तो अकाउंटिंग कौन करता है? अकाउंटिंग बिजनेसमैन करता है, ना कोई साधारण व्यक्ति करता है। तो कौन करेगा अकाउंटिंग? सर अकाउंटिंग ये करेगा। अब ये जब करेगा तो ये इसको क्या करेगा, ये इसको पैसा देगा, ये इसको पैसा देगा। तो ये एंट्री करेगा cash account debit, cash account debit, क्योंकि इसके पास पैसा आया और किसने दिया? कॉन्ट्रैक्टी, कॉन्ट्रैक्टी। अब पहले आप जर्नल एंट्री पे भरोसा करिए तो लेजर पे अपने आप ही हो जाएगा। कितने पैसे दिए? 880, 880। समझ में आई बात आपको? जर्नल एंट्री यही बनना चाहिए। अब इसी को लेजर में एक बार पोस्टिंग करिए। कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट में जाएंगे और लिखेंगे बाय कैश। कॉन्ट्रैक्टी में जाके लिखेंगे बाय कैश 8,80,000, बस। और पैसा तो मिला नहीं, नहीं मिला। 880, 880 यहां भी आ जाएगा। और आपको पता है अच्छे से, इसको यहां लिख देंगे बैलेंस, बैलेंस CD, last का बचा हुआ तो बैलेंस CD होता है ना। और इधर लिख देंगे बाय बैलेंस, बाय बैलेंस BD। क्योंकि ये एक ही साल का था इसलिए हमें थोड़ा मजा कम आ सकता है। अगर 2-3 साल का होगा ना, जब हम करेंगे क्वेश्चन को लेंगे तो थोड़ा इंटरेस्ट होगा, अच्छा ये तरीके से कनेक्टेड है। अभी सिर्फ हम एक साल का कर रहे हैं, खत्म contract account, और कुछ भी नहीं करना, क्योंकि कुछ हुआ ही नहीं। कॉन्ट्रैक्टी ने जितना पैसा दिया उसका अकाउंटिंग कर लिया हम। समझ में आया बात आपको? तो हमने यहाँ पे तीनों बातों को कंप्लीट कर लिया। सर contract account तो बनाया ही, कॉन्ट्रैक्टी भी बना लिया और रेलेवेंट बैलेंस शीट भी बना लिया। बताइए कोई समस्या इसमें? आपकी किताब में आप चाहें वहां भी देख सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं है। तारीख वारीख डालना है तो वो डाल सकते हैं, आपकी इच्छा है वो।
दिया कह रही है सर सीपीएल नहीं दिखाया लाइबिलिटी में, दिखा दो, कैपिटल नहीं था इसलिए नहीं दिखाया। सीपीएल दिखा देते हैं, कितना था सीपीएल, सीपीएल आ जाएगा, कहाँ गया भैया, 72, दिखा दो, ये लो 72, ठीक है दिखा दिया मैंने, कैपिटल था नहीं। Sir explain again contractee account, contract account में वेजेस को और वेजेस के वेजेस ही लिखा होता है या लेबर लिखते हैं, आपकी इच्छा है तुषार, वेजेस लिखिए लेबर लिखिए, एग्जामिनर को पता है दोनों का मतलब एक ही है। एक्रूड तो 30 जून को दिया है तो ये सीआर में आना चाहिए। आपका जितने भी आउटस्टैंडिंग होते हैं हमेशा साल के एंड में ही होता है और हमेशा उसमें ऐड ही होता है, तो इसलिए ये डेबिट में जाके ऐड हो गया। अब बच्चे कह रहे हैं सर कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट बता दो एक बार। अब कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट क्या मतलब, कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट कौन है, ये है हमारा मालिक, यानी जो हमसे काम करवा रहा है। तो मालिक जब हमें पैसा देगा तो हम मालिक का अकाउंट बना रहे हैं और एक तरीके से वो हमारा डेटर है, समझो ऐसे, वो हमारा क्या है, डेटर। तो डेटर पैसा देगा तो मेरा अकाउंट घट जाएगा। तो उसी तरीके से मैंने यहाँ घटा दिया और यहाँ सीडी करके ये कर दिया। बाकी आप इस जर्नल एंट्री को याद रखिए, आपको कोई समस्या नहीं होगा। लास्ट में एकदम जब लास्ट होगा तो लास्ट लास्ट में ये दोनों अकाउंट टैली हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में हम यहाँ पे contract account भी लिख देंगे और इधर होके ये टैली हो जाएगा। वो जब 1 से 2 साल का फाइनल वाला आएगा ना, कि आप फाइनल contract करके दिखाइए, तब देखने को मिलेगा आपको उसमें। 10 ईयर जैसे ही आएगा मैं बता दूंगा, अभी नहीं आया, अभी समय आपका कॉर्पोरेट का तो पहले मैंने फाइनल कर दिया है, लेकिन वो भी अभी अपडेट होके आने में टाइम लगेगा। हाँ 10 से 15 तारीख तक मैं करवा दूंगा 10 ईयर इसका, और कोशिश यही है तो सारा अपडेट करके मैं करवा दूंगा उसमें। क्या है, अच्छा दिखाना है contract account, देखिए ये लीजिए, कोई दिक्कत इसमें?
शीट में मटेरियल दिखाई नहीं लगे पूरी।
हाँ तो वो मैं बोल तो रहा हूँ, आपका बुक के अंदर देखोगे फिर इसमें तो रेलिवेंट इंफॉर्मेशन जितना लगता है बना दिया उन्होंने, बाकी क्लोजिंग स्टॉक आएगा। आप आगे कोई एक सवाल देखेंगे तो वहां दिख जाएगा, फिर परेशान हो गए, तो मैंने दोनों बातें
4,22,800 घटाए हैं ना, तब जाके ये कैसे आया 1,35,000?
ये सब घटा के बिल्कुल। शिवदास का 10 ईयर ज़्यादा नहीं, मामूली 100 रुपये तक के आता है, 100 रुपये से अंडर ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं।
बुक देखो, मैंने कहा Maheshwari Mittal near by shop पे जाइए और आपको बुक इजीली अवेलेबल हो जाएगा। ऑनलाइन में पुरानी बुक भी दे देते हैं, उठा के कुरियर करके देखते हैं। एक बच्चे ने पिछली बार पता है क्या गलती हुई थी कि बुक मंगवा लिया ऑनलाइन, 10 ईयर ही मंगवाया था इनफैक्ट, और 10 ईयर मंगवाने के बाद उसने सोचा कि अब एग्ज़ाम के टाइम पे पढ़ाई करेंगे 2 दिन पहले, और देखा तो दूसरे सब्जेक्ट का 10 ईयर निकला। तो ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन खरीदिए, ज़्यादा बेहतर है। बाकी मैं लिंक बोलोगे तो मैं लिंक डलवा दूंगा जहाँ से ऑनलाइन आपको अवेलेबल हो जाएगा, जो बच्चे दूर रह रहे हैं। मैं आपको बता, जैसे ही आएगा ना मैं यहाँ दिखा भी दूंगा और बता भी दूंगा सारी चीज़ें। सर मई तक, मई नहीं मैं अप्रैल तक करूँगा आपका सिलेबस ख़त्म। मई तो बहुत दूर है, मैं अप्रैल में ही ख़त्म करूँगा सिलेबस। ऑफलाइन बैच आपका शकूरपुर नियर नेताजी सुभाष पैलेस कह सकते। नहीं आज इतना ही नहीं, अभी और करेंगे, अभी तो ख़त्म कहाँ हुआ, तो आपको नोट करने का मौका दिया गया। चलिए एक और सवाल देखेंगे अभी हम।